इस्राइल हमास के बीच शुरू हुआ युद्ध दिन प्रति दिन विग्राल रूप लेता जा रहा है इस्राइल हमास युद्ध के बीच अब इस्राइली सेना को गाजा में तीन बंदगों के शव मिले है जिन में जर्मनी मूलक इस्राइली नागरिक शनी लॉक का शव भी शामिल है एक पिक अप ट्रक में पीछे शनी के मुड़े हुए शरीर की तस्वीर ने लोगों को जगचोर कर रख दिया सेना को मिले अन्य दू शवो की पहचवान अमिद बुसिकला और इतजाग गेलेंटर की रूप में हुई है आउट्डोर डान्स पार्टी नुवा म्यूजिक फेस्ट्वेल में हत्या कर शवो को फिलिस्तिनी शेत्र में लाया गया कि मुष्ट खीन अवेश्या है टो भुष्ट बुस्ट्वन में लाटा युष्टर इस्रेजेंब धूजिक बुसिए युवट बुस्टति अजज़ना अवाने घ्री डिएल्दान इसमाल इसार नूगर्ण and was murdered when they were murdered by Hamas. According to the credible information that we have gathered, Shani Looq, Amit Bouskila and Yitzhak Lerenter were murdered by Hamas while escaping the Nova Music Festival on October 7 and their bodies were taken into Gaza. They were celebrating life in the Nova Music Festival and they were murdered by Hamas. म्यूजिक फेस्टिवल में की थी हत्या सेना ने इस बात की तत्काल जानकारी नहीं दे कि उनके शव कहां पाए गए साथ अक्टूबर के हमले में हमा सातंकियों ने लगभग बारो सो लोगों की हत्या कर दी थी जिन में मुख्य रूप से नागरिक थे और लगभग धाई सो अन्य लोगों का पहरण कर लिया था इसराइल का दावा है कि गाजा में लगभग सो बंदग और लगभग तीस अन्य के शव भी हैं हमले के बाद से गाजा में इसराइल के आपरेशन में 35,000 से अधिक फिलिस्तिनी मारे गए है इसराइल ने राफा पर बोला हमला वहीं दूसरी और इसराइल में हमास के हमले के बाद पश्यमी इशिया के हालात लगातार भी गड़ रहे हैं अंतर राश्चे समुदाय के अधिल के बावजूद है गाजा में चिड़ा युद्द धामने के बजाए और क्रिशन पुता जा रहा है अमेरिका के अनुरोथ को दरकिनार करते हुए इसराइल में रफ़ा पर हमला बोल दिया इसके चलते हजारों की तादात में लोगों को पलाइन करने के लिए मजबूर होना पड़ा गाजा में तीन इसराइली बंदकों के शर्म मिलने के बाद युद्द के और तेज होने की आशन का गहरा गए है हमास थेका थिए संकर्ष के ले तैयर फिरिया हिं सकता क्राव लंब समयत कि कि ऑना चले वा पुछ आ वो आ फुगा पलिए्स अछे का अजारी डूप पलेशनों के लिए। कि पनारिस किसाली किस्याओ in